इंशालला ये class में में M-set के कुछ previous exams के questions केंगे आप बुट पर देखिये question लिए the center of a circle which touches y axis at 0,3 and making an intercept of two units on the positive x axis on the positive x axis अब देखिये इसको हम figure बतारेंगे touches the y axis at 0,3 एक रफ figure बतार लेंगे हम and makes an intercept suppose देखिये touches y axis को and intercept on the अब suppose ये touch यहां पर हो रहा समझोग, suppose touches y axis at 0,3 and makes an intercept on the x axis suppose ये center as c, यहां स एक परपेंट को तरद लिया तो ये आदा होया था यानि ये distance, ये distance ना ये बन होया था और देखियो ये distance होता 3 क्योंकि ये 0,3 है ना यहां से यहां तक y coordinate 3 है तो ये भी 3 होया था तो अबन क्या करेंगे, इसका radius ऐसा मांग करेंगे, पैतोगरस 3 मिस करेंगे, ये जो radius है ये opposite हो जाएंगा, ये जैसे हम ये hypotenuse पैतोगरस यहां, स्क्वेर इकोल स्क्वेर प्लस एज था अब यह जो़एडियस आप इसको जबेगा तो यह क्या फोली से आ सतने दाइगा तो यह इसका पॉाइंट क्या तो यह जबीक है unterstüt और सेंटर का y-corneret आगया 3 देफोर देफोर देदेटर इस 10,3 next question दीए कि the slope m of a tangent passing to the point to the circle मैं फिर होता है सम्झेंगा सब्सक्राइब सब्सक्राइब एक तांचेंट है passing to the point 7,1 to the nice slope suppose m to the circle circle क्या देठा हुआ अब हम इसका एक स्क्राइब और स्क्राइब एक स्क्राइब और स्क्राइब आपने कुर्ड़ेस आगया 5 और सेंटर 0,0 थिक अब अपने इसके लिए टांचेंट के लिए कंदेशन केंगे इस कहेंगे radius यह इकोल तो पहले एकुछन प्रफेटिस फेलेगे लिए स्लोप और पॉइंट को विला के ट्रफेटिस प्रफेट स्लोप प्रफेट को y-y1 इकोल थो m x-x1 तो y- यह हो गया x1 y1 1-1 इकोल फो माल नहीं प्रफेट आपको x-x1 हो गया 7 इसको multiply करो m into x mx यह plus फ़र दले तो minus y minus 1 दले तो plus 1 minus 7 into m7 यह general form भी दा लिए अब general form में लिखे बाद हम क्या करेंगे radius equals to perpendicular distance का condition में इसके तो यह tangent को समझना ax plus by plus c equals to 0 condition का यह radius equals to perpendicular distance perpendicular distance का formula था mod of ax1 plus by1 plus c by under root of a square plus b square अब यहां पे जो center है यह होगा x1 y1 radius 5 यह radius का है 5 तो 5 equals to mod of a a का है m into x1 x1 y1 का है center 0,0 x1 plus b आने minus 1 into y1 है 0 plus c आने 1 minus 7 m divided by under root of a square m square plus b square यह मनस 1 square यह यहां पे लालो तो यह होगा 5 into under root of m square plus 1 equals to 1 minus 7 m square यह 5 square यह 25 into m square plus 1 यह होगा a minus b whole square a square यह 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 1 square minus 2 यह बीटू 7 सा 14 m plus b square कर रहता 49 m square इसको multiply कर लो 25 into m square 25 square 25 m square यह दला लो तो 49 minus 25 25 होटा 24 m square यह दला माइनस 12 m अब 25 यह 25 यह 25 plus 25 होटा माइनस 25 माइनस 25 यह 25 माइनस 24 इकोल्स टू 0 इसमें से हम 2 सकते हैं अगर इसमें से हम है ना 2 कॉमल ले लो अगर हम 2 कॉमल ले तो सब्सक्राइब कर सकते हैं तो दोनों का सेंटर सेंटर सेंब और रहे हैं तो ना 2 रहे हैं यह अगर सकते हैं तो दो कर लो कि आंडर रहर रहर रहा हमाइनस 31 सकते हैं अन्द कर टो ळू गठानेำ रहिए 65 मैनस 24 फोल सक्राइब को चल्स ब्लस य स्पमना रहर 2 हो तो you get D square equals to R1 or R2 or R1, same R1 or R square plus R square is 2R square . तो यहाँ पे गाँए 5-2 is 3 square 9, 3 square 9 9 plus 9 18, 21 0, 2 9, R square equals to 8, so root 9, root 9 is 3 .देफर, the radius is 3 . next question, देखिए देखिए, the parametric equations x equals to y equals to the other represents a circle of radius dash देखिए हमसको डाय डिखर सकते है अलवता है इसमें जो है परम्यटी क्यूस्ट रहे है और थो हम थोगर इसमें क्या करेंगे तो तो यह गहेंगा x equals to 2a यह हो गया cos 2a वैसी देखियो y क्या दिया 4 को लिग दाल सकते हैं y equals to 4 दालो 2 इंटो पहले एक दालो 2 एक दाला यह 2 यहां पर बचा सो जालो 2 t काया tan a divided by 1 plus tan square a यह भी फर्मुला गया y equals to 2a tan a 2a sin 2a अब यहां से डाइड कर सकते हैं एक परामेट्रिक विशन है तपना है x equals to r cos theta y equals to r sin theta इससे इसको बलते है परामेट्रिक एक्क्वेशन तो सथी तो परामेट्रिक विशन में आप कंपे कर लो r kb क्या है 2a देफोर its radius is 2a यह तो इसको हम ऐसा भी कर सकते हैं स्क्वेशन करके अड कर लो तो पराहना elimination of theta विलता है न तो स्क्वेशन करके अड कर लो x square plus y square x square plus y square equals to 4a square काम लेड़ो यह cos square आता है sin square तो cos square theta plus sin square theta अपने पास 1 आता है तो यह 1 छोड़ा लो इसको कम पे कर लो x square plus r y square equals to r square r square के पे करें हम अपस 4a square r क्योंगा root of 4a square root for is to a square root cancel next question देखिए find the equation of equation of polar of point minus 2,3 with respect to the circle circle को समझेंगे हम s of point को समझेंगे x1y1 equation of polar है था s1 equals to 0 सब्सक्राइब अब s1 के सब्सक्राइब था हमेशा x1 के लिए x square को दालना x x1 y square को दालना y y1 s1 माम करेंगे तरिका x के coefficient को आदा गालना 4 है ना minus 3 देखिए यहाप x के बजा है x plus x1 इसके coefficient को भी आदा गालना 6 है ना 3 दालो y plus y1 plus 5 यह हो गया s1 equals to 0 अब x1 y1 का है यह point सब्सक्राइब लाँ x into x1 so x1 is minus 2 तो यह minus 2 x हो गया y1 याने plus 3y minus 2 into x plus x1 यह minus 2 minus 3 into y plus y1 याने 3 plus 5 equals to 0 क्या है यह minus 2x plus 3y minus 2 plus minus 2x minus into minus plus 4 minus 2 plus minus 3y minus into plus minus 9 plus 5 equals to 0 देखिए plus 3 minus 3y cancel minus 2x minus 2x हो गया minus 4x यह क्या है वे देखिए 4 plus 5 9 plus 9 minus 9 cancel equals to 0 तो minus 4 देखिए x equals to 0 by minus 4 is 0 x equals to 0 is the equation of polar देखिए वे complete portion के लिए आप लोग M-set में जो है प्लेट में जो है प्लेट में जाहिए इंचाहला प्लेट में और बहुत से chapters मिलीगे वहां पर complete portion practice करिए already जो है circles के 50 questions already जो है वहां पर है M-set के आप लोग तो आप लोग को समय में आ रहा है फायदा हो तो क्यों करें भी लाइक करें शेर करें सब्स्राइब करें इंचाहला इसकोट फिर नेक्स क्लास में सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें